एक बड़े से जंगल में काफी सारे जानवर रहते थे, बेग और स्मॉल, वहाँ एक हरगोश भी था, जिसके बनी टीट, सौप्ट फर्ड और लंबे कान थे, उसे अपने ऊपर काफी प्राउट था, मैं इसकी टीज दोड सकता हूँ कि कोई भी मुझसे कभी नहीं जीत सकता एक दिन उसे एक छोटा सा कच्वा रिखा, जो धीरे धीरे उसकी तरफ आ रहा था, खरगोश उस पर हसा और कहा कच्वे ने खरगोश पर ध्यान नहीं दिया, और चलता रहा, लेकिन खरगोश ने कच्वे का मज़ा फेर उड़ाया कमान, मेरे साथ रिख लगाओ या पर हार मान लो कच्वे ने खरगोश से कहा, कोशिश करने में कोई बुराय नहीं है, चलो ठीक है, करते हैं दोनों रिख जल्द ही इन दोनों की रिख की खबर पूरे जंगल में फैल गए, और सारे जानवर ये देखने के लिए एकठा हो गए कि कौन जीतता है तभी कच्वे का एक दोस्त उससे कहता है, तुम खरगोश से रिख क्यूं लगा रहे हो, कोई शक नहीं है कि वो ही जीतेगा और फिर उसके एक दूसरे दोस्त ने कहा, हार मान लो, इससे पहले कि तुम्हारी बेई सकती हो जाए लेकिन कच्वा हार मानने को तयार नहीं था मुझे कम से कम कोईश तो करने दो, जादा से जादा मैं हार ही तो जाऊंगा खरगोश बहुत ही जादा प्राउड और ओवर कॉन्फिरेंट था दिखाओ हमें तुछ कितना दीज दोड सकते हो, भरी नहीं चल सकते हो अच्छिली दूसरे जानवरों ने उन्हीं चेयर किया और रेस शुरू हो गए खरगोश ने जल्डी से दोड़ना शुरू किया और वो काफी दूर निकल गया उसे धीरे धीरे आ रहा कच्छवा, नजर भी नहीं आ रहा था थोड़ी देर बाद ही खरगोश ने लंबा रास्ता तै कर लिया और कच्छवा उसी दूर दूर तक नहीं दिख रहा था उसने सोचा कि चलो थोड़ी देर के लिए एक पेर पे नीचे आराम कर लेते हैं उसने कहा इतनी मैंनत क्यों करनी, मैं तो वैसे भी जीरी जाओंगा जब के मार लेता हूं जल्द ही वो गहरी नीद में सो गया बहीं दूसरी तरफ कच्छवे ने हार नहीं मानी थी धीरे ही सही, लेकिन वो चलता जा रहा था और फिनिशिंग लाइन की तरफ बढ़ता जा रहा था फिनिशिंग लाइन पर सारी जानवर वेट कर रहे थी कि हरगोश ही सबसे पहले रेस फिनिश करेगा लेकिन वो सब कच्चवे को देखकर आवी हैरान हो गए ये सब देखकर वो कच्चवे का होसला बढ़ाने लगे ऐसे ही बढ़ने ना, तुम बहुत अच्चा कर रहे हो तुम फिनिश करने वाले हो तब ही हरगोश की नीद खुले कच्चवा तो नहीं दिख रहा चलो अब मैं फिर से दोड़ता हूँ और रेस फिनिश कर लेता हूँ लेकिन वो हैरान रह गया जब उसमें देखा कि कच्चवा तो उससे पहले ही फिनिशिंग लाइन पर पहुँच गया है और रेस जीत गया है ये नहीं हो सकता खरगोश का घमंड चूर चूर हो गया सारे जानवरों ने रेस जीतने पर कच्चवे को बधाई दे और खरगोश ये सब देखकर उदास हो गया फिर कच्चवे ने खरगोश के पास जाकर कहा किसी को भी अपनी काबिलियत पर इतना घमंड नहीं करना चाहिए इस बात को याद रखना हमेशा हमबल बने रहो और अपनी पूरी कोशिश करने से पहले कभी हार मत मानो अंतने खरगोश को ये लेसन मिला कि अगर मेहनत की जाए तो स्लो होने पर भी रेस को जीत सकते है